Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा जिग जैग जिग जैग वाला knittingpattern लेके आई हूँ। बहुत ही प्यारा ये डिज़ाइन है। आप इस डिज़ाइन को gentssweater पे बनाइए या बेबी प्रोजेक्ट पे या लेडीज़ कार्डिगन पे, बहुत ही प्यारा सा ये डिज़ाइन है। जिग जैग जिग जैग जैसे ये डिज़ाइन आता है। ये बनाने में बहुत आसान है, केवल सोलह सिलाइयों का डिज़ाइन है। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक आठ सिलाइयाँ हैं, फिर आठ सिलाइयाँ हैं, तो इस तरह से ये सोलह सिलाइयों का डिज़ाइन है। सोलह सोलह डिज़ाइन सिलाइयों को हमने बार बार रिपीट करना है, तो ये डिज़ाइन हमारा बहुत ही प्यारा सा बन के आता है। और इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो फंदे हमने लेने हैं वो हमने बारह के मल्टीपल पे लेने हैं, बारह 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 करके लेने हैं, प्लस तीन फंदे हमने एक्स्ट्रा करने हैं। पूरी सिलाई में तीन फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं। बाकी जो ये फंदे डिज़ाइन के लिए रखने हैं वो बारह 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 करके हमने लेने हैं। देखिए इसकी बैक साइड उल्टी तरफ से ये पूरा उल्टा उल्टा बुना जाता है, केवल सीधी तरफ से ही डिज़ाइन डलता है। तो चलो फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस पे सत्ताईस फंदे डाले हैं। बारह बारह फंदे मैंने दो बार डाले हैं, तो चौबीस फंदे डिज़ाइन के हैं और तीन फंदे मैंने एक्स्ट्रा डाले हैं। तो इस तरह से फंदे डाल के मैंने यहाँ पे पूरे सत्ताईस फंदे लिए हैं। आपने भी इसी तरह से फंदे लेने हैं, बारह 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 करके, और प्लस आपने तीन फंदे एक्स्ट्रा कर देने हैं। तो ठीक है, पहली सिलाई हम सीधी तरफ से बनाएंगे। टोटल ये सोलह सिलाइयों का डिज़ाइन है। शुरू की जो दो सिलाइयाँ बनानी है मैंने, जो मैं आपको दो सिलाइयाँ बना के बताऊंगी, उन्हीं दो सिलाइयों को आगे की छह और सिलाइयाँ आपने बिल्कुल वैसे ही बनानी है। तो देखिए पहली सिलाई सीधी तरफ से कैसे बनाएंगे। पहला फंदा है, इसे एस स्टिच है, इसे ऐसे ही उतारेंगे। इसके बाद एक फंदा सीधा बना देंगे। अब इन दो फंदों के बाद से हमारा डिज़ाइन जो मैं बनाना बताऊंगी आपको, तो उसी को ही रिपीट करना है। देखिए शुरू के पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। पांच फंदे सीधे बनाने के बाद, पांच फंदे सीधे बनाने के बाद जो ये छठा सीधा फंदा है, इसके यहाँ से हमने इस फंदे को लेना है। देखिए यहाँ पे जो ये फंदा होता है ना, इसे लेंगे और इसे हम सीधा बुनेंगे ऐसे। फिर धागा आगे करेंगे और अब पांच फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। पांच फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे कर देना है। अब आगे की जो ये दो फंदे हैं, इन दो फंदों पे हम सिलाई डालेंगे इस तरह से, आगे से डालेंगे, दो का एक करेंगे ऐसे। अब देखिए इन दो फंदों को छोड़ के यहाँ से लेके यहाँ तक जो ये मैंने फंदे बनाए हैं बारह फंदे, इन्हीं बारह फंदों के डिज़ाइन को पूरी सिलाई पे रिपीट करना है। फिर से देखिए, पहले हम पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब जो ये छठा फंदा है, इस फंदे के यहाँ से हमने ये फंदा लेना है। देखिए, ये वाला फंदा जो होता है, इसे लेंगे और इसे इस तरह से सिलाई डाल के इसे सीधा बुनेंगे ऐसे। ठीक है? फिर धागा आगे करेंगे और पांच फंदे उल्टे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार और पाँच। पांच फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे कर देना है। आगे के दो फंदे ये जो है, इन दो फंदों का एक फंदा करना है इस तरह से सिलाई डाल के दो का एक करना है। तो देखा आपने, इन्हीं बारह बारह फंदों के डिज़ाइन को हमने पूरी सिलाई पर रिपीट करना है। ये हमारा लास्ट में ऐसे आएगा और एक स्टिच इसे सीधा बुनेंगे। तो पहली सिलाई हमारी पूरी इस तरह से बुनी जाएगी, ठीक है। और दूसरी सिलाई हमने पूरी उल्टी उल्टी बनानी है। उल्टी तरफ से हर बार हमने उल्टा उल्टा बनाना है। केवल सीधी तरफ से ही डिज़ाइन ये बनता है, उल्टी तरफ से पूरा उल्टा उल्टा ही बुना जाता है। तो जो मैंने ये, दो, ये पहली सिलाई और दूसरी सिलाई, ये जो दो सिलाइयाँ बनाई हैं, इन्हीं दो सिलाइयों को आगे छः सिलाइयों पे और रिपीट करना है। तीसरी और पांचवी सिलाई हमने फर्स्ट रो आगे से बुनना है, जैसे मैंने फर्स्ट रो बताई है। और दूसरी और चौथी और छठी सिलाई हमने बैक लूप से, जैसे सॉरी, जो उल्टी तरफ से जो ये उल्टा उल्टा है, उल्टा उल्टा ही बनाना है। देखिए, पहली सिलाई मैंने यहाँ से जो बनाई है, इसे आपने अगली जो छः और सिलाइयाँ लगाएंगे तो तीन सिलाइयाँ हमारी सीधी तरफ से आएंगी अब, और तीन सिलाइयाँ उल्टी तरफ से आएंगी। टोटल जब हमारी एट सिलाइयाँ हो जाएंगी उसके बाद हमने डिज़ाइन थोड़ा चेंज करना है। तो मैं आपको ये एट सिलाई बनाने के बाद आपको दिखाती हूँ। बिल्कुल ऐसे ही बनाना है हमने। थर्ड रो भी हमने ऐसे ही बनानी है। फोर्थ रो बैक साइड आएगी, फिफ्थ रो राइट साइड आएगी, सिक्स रो बैक साइड आएगी, सेवेंथ रो राइट साइड से आएगी और एट्थ रो बैक साइड से आएगी। ये देखो फ्रेंड्स, मैंने आठ सिलाइयाँ पूरी लगा ली हैं। बिल्कुल फर्स्ट रो और सेकंड रो को ही मैंने बार बार रिपीट किया है। जब ये टोटल आठ सिलाइयाँ हो जाएंगी, देखिए जब ये चार लाइन हमारी उल्टी उल्टी आ जाएंगी, एक ये लाइन, दो, तीन और चार, जब हमारी आठ सिलाइयाँ पूरी हो जाएंगी तो नौवीं सिलाई में हमने थोड़ा सा डिज़ाइन चेंज करना है। तो आपने नाइन्थ रो ध्यान से देखनी है। तो देखिए ध्यान से देखिएगा, पहला फंदा एस स्टिच है, इसे सीधा ही उतारेंगे। अब आगे के जो ये दो फंदे हैं, इन दो फंदों को देखिए इस तरह से लेंगे, ऐसे और ऐसे, वापस इसी सिलाई पे शिफ्ट करेंगे और इन दो फंदों को बैक लूप से बुनेंगे, पीछे की तरफ से इस तरह से इसे दो का एक करेंगे, ठीक है। फिर धागा आगे करके पांच फंदे उल्टे बनाने हैं, एक, दो, तीन, चार और पाँच। अब हमने धागा पीछे कर देना है। देखिए पिछली बार हमने यहाँ से फंदा उठाया था ना ऐसे, लेकिन अब की बार हमने यहाँ से फंदा उठाना है, ये वाला।
इस फंदे को उठा के यहाँ पे रखेंगे, इसे हम सीधा बुनेंगे। इसके बाद पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। तो देखिए एच को छोड़ के यहाँ से लेके यहाँ तक ये बारह फंदों का डिज़ाइन जो हमने बनाया है, इसी को ही हमने नाइन्थ रो में रिपीट करना है। ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक फिर से रिपीट करेंगे। दो फंदों का एक फंदा करना है। पहले इन दो फंदों को इस तरह से सिलाई पे लेंगे, वापस लेंगे लेफ्ट सिलाई में और इस तरह से बैक लूप से बुन देंगे। धागा आगे करेंगे, पांच फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। धागा पीछे कर देंगे। यहाँ से हमने इस फंदे को उठाना है, यहाँ पे रखना है और इसे सीधा बुनना है। इसके बाद पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। तो देखिए इस तरह से करते करते लास्ट में हमारे दो फंदे बचेंगे। इन दोनों फंदों को हमने सीधा बनाना है। तो नाइन्थ रो पे हमारा डिज़ाइन चेंज हो जाएगा और टेंथ रो बैक साइड आएगी, जो कि हमने पूरी उल्टी उल्टी बनानी है। पहला फंदा स्लिप करेंगे, इसके बाद पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बनाएंगे। अब जो हम आगे की जो सिलाइयाँ बनाएंगे ना, टोटल हमने छः सिलाइयाँ और लगानी है इस सिलाई के बाद। ये हमारी टेंथ रो है, इसके बाद हमारी इलेवेंथ रो जो आएगी और ट्वेल्थ रो आएगी, बारहवीं से तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सोलह सिलाई तक हमने बिल्कुल ऐसे ही बनाना है जैसे मैंने आपको इस समय ये नाइन्थ रो बताई है और tenth row back side. Back side से तो उल्टा उल्टा ही बनाना है, लेकिन जो फ्रंट साइड से है वो हमने बिल्कुल नाइन्थ रो जैसे बनानी है। टोटल सिक्सटीन रो हमारे हो जाएंगे तो डिज़ाइन ये हमारा पूरा हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे ये डिज़ाइन थोड़ा चेंज हो गया है यहाँ पे देखिए। तो अब जो आगे हम बनाएंगे तो इसी सिलाई को हमने बार बार रिपीट करना है, ठीक है। तो जब पूरी सिलाइयाँ बन जाएंगी उसके बाद मैं आपको बना बताऊंगी कि इसका लुक कैसे आएगा। यहाँ पे देखिए मैंने पूरी सोलह सिलाइयाँ लगा ली हैं। तो पूरी सिलाइयाँ सोलह सिलाइयाँ लगाने के बाद ये डिज़ाइन इस तरह से हमारा दिखाई देगा। पहली सिलाई से और आठ आठवीं सिलाई तक तो हमने एक जैसा बनाना है, फिर नौवीं सिलाई से और सोलहवीं सिलाई तक हमने एक जैसा बनाना है। तो इन्हीं देखिए सोलह सिलाइयों को हमने बार बार रिपीट करते हुए जाना है। बार बार रिपीट करेंगे तो देखिए ये वाला डिज़ाइन इस तरह से इसका लुक आएगा। आप इस डिज़ाइन को ऑल प्रोजेक्ट पे अप्लाई कर सकते हो। इसे आप जेंट्स स्वेटर पे भी बना सकते हो और बच्चों के स्वेटर पे भी, लेडीज़ कार्डिगन पे भी आप इस डिज़ाइन को बनाएंगे। बहुत ही ब्यूटीफुल ये डिज़ाइन है। तो फिर बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching, bye bye.